हे दोस्तों, वेलकम बैक। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि English Method क्या होती है और P.W.D. Method क्या होती है। इन दोनों मेथड की हेल्प से हम detailed estimate कैसे प्रिपेयर करते हैं, इस वीडियो के थ्रू हम इन्हें डिटेल में समझेंगे। तो वीडियो पूरा एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे समझ में आएगा और आपको पता चलेगा कि English Method की हेल्प से हम detailed estimate कैसे बनाते हैं और P.W.D. Method की हेल्प से हम detailed estimate कैसे बनाते हैं। तो वीडियो पूरा एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा English Method और P.W.D. Method के बारे में। तो जब भी हम detailed estimate बनाते हैं तो उसे मेनली हम टू स्टेज में प्रिपेयर करते हैं। और टू स्टेज कौन कौन सी होती है? फर्स्ट में हम बनाते हैं मेजरमेंट शीट, जिससे हमें मिलती है क्वांटिटी ऑफ वर्क्स, और सेकंड में हम क्या बनाते हैं एब्स्ट्रैक्ट शीट, जिससे क्या मिलता है हमें कॉस्ट ऑफ वर्क। तो ये दो मेन स्टेज होती है detailed estimate को प्रिपेयर करने की। तो जो हम detailed estimate प्रिपेयर करते हैं उसे हम टू मेथड की हेल्प से प्रिपेयर कर सकते हैं। वो कौन कौन सी होती है? English Method और P.W.D. Method. तो जो English Method होती है उसमें भी हम मेजरमेंट शीट और एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाते हैं, और जो P.W.D. Method होती है उसमें भी हम मेजरमेंट शीट और एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाते हैं। तो जो P.W.D. Method होती है वो हमारी कंट्री में यूज होती है। और साथ ही इसके अलावा अगर आपसे कोई पूछता है जो taking out quantities होती है, यानी जब हम किसी पर्टिकुलर वर्क में किसी पर्टिकुलर आइटम के लिए कोई क्वांटिटी कैलकुलेट करते हैं उसे हम बोलते हैं taking out quantities. तो जो हम taking out quantities यानी जो taking out quantities होती है उसे कैलकुलेट करने के लिए कौन कौन सी मेथड होती है, तो उसका आंसर भी क्या बनेगा, यही English Method और P.W.D. Method. क्योंकि इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारे डिफरेंट वर्क्स होते हैं उनकी क्वांटिटी हम कैलकुलेट करते हैं इन मेथड की हेल्प से। तो जो English Method होती है और P.W.D. Method होती है दोनों अलग की होती है, क्योंकि जो English Method होती है उसमें जो मेजरमेंट शीट बनती है वो थोड़ी डिफरेंट बनती है as compare to P.W.D. Method के। तो सबसे पहले हम समझेंगे English Method क्या होती है, इसकी हेल्प से हम कैसे detailed estimate प्रिपेयर करते हैं, यानी मेजरमेंट शीट और एब्स्ट्रैक्ट शीट हम कैसे बनाते हैं, इसे हम सबसे पहले समझेंगे। और फिर उसके बाद हम P.W.D. Method को समझेंगे, जिसमें हम मेजरमेंट शीट और एब्स्ट्रैक्ट शीट कैसे बनाते हैं उसे हम समझेंगे। तो मेजरमेंट शीट और एब्स्ट्रैक्ट शीट क्या होती है उसे हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। इस वीडियो में हम इन दोनों मेथड्स को डिटेल में समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं English Method क्या होती है। तो English Method में क्या होता है, the quantities of the various items are work out and a measurement और dimension form and then quantities और identical items are group together and written on an abstract form. तो जो English Method होती है उसमें क्या होती है, जब हम डिफरेंट वर्क होते हैं उनकी क्वांटिटीज हम कैलकुलेट करते हैं और उसके बाद जो हमने quantities कैलकुलेट की उन्हें हम आइडेंटिकल आइटम के फॉर्म में ग्रुप करते हैं और उनको ग्रुप करने के बाद हम उसकी एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाते हैं जहाँ से हमें मिलता है कॉस्ट। तो जो English Method होती है उसे प्रिपेयर करने की मेन थ्री स्टेप्स कौन कौन सी हो गई, taking of dimension from drawing. सबसे पहले हम जो ड्राइंग है उसके हम डायमेंशन लेंगे, देन ग्रुपिंग, देन डायमेंशन लेने के बाद हम क्या करेंगे, उसको मेजरमेंट शीट में पुट करके उनकी quantities कैलकुलेट करेंगे और फिर जो सेम आइडेंटिकल आइटम्स होंगे उनको हम ग्रुप करेंगे टुगेदर एंड देन फिर बाइलिंग यानी हम उसकी एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाएंगे। तो ये मेन तीन स्टेप्स हो गई, कौन कौन से, taking of dimension from drawing, grouping them and biling. तो ये तीन स्टेप्स हो गई। अब जो English Method होती है उसमें जो हमारी फर्स्ट स्टेप रहती है जिसमें हम क्या करते हैं, quantities कैलकुलेट करते हैं। तो उसके लिए जो मेजरमेंट शीट बनती है वो कैसे बनाते हैं, तो जो English Method होगी उसमें जो हम मेजरमेंट शीट बनाएंगे उसमें मेनली फोर कॉलम्स होते हैं। तो उसमें जो चार कॉलम्स होते हैं उन चारों कॉलम्स को भी हम समझ लेते हैं कि कौन से कॉलम में क्या वर्क होता है, वो किसे इंडिकेट करता है, उन चारों कॉलम्स को हम समझ लेते हैं। तो जब हम English Method में मेजरमेंट शीट बनाएंगे तो उसमें जो सबसे फर्स्ट कॉलम होता है उसे हम क्या बोलते हैं, टाइम्सिंग कॉलम। जो हमारा सेकंड कॉलम होता है उसे हम क्या बोलते हैं, डायमेंशन कॉलम।
और जो हमारा थर्ड कॉलम होता है उसे हम क्या बोलते हैं? स्क्वेयरिंग कॉलम। और जो हमारा फोर्थ कॉलम होता है उसे हम क्या बोलते हैं? डिस्क्रिप्शन कॉलम। तो अब हम इन चारों कॉलम्स को समझ लेते हैं कि चारों कॉलम्स में हम कौन कौन से वर्क करते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं सेकंड वाले कॉलम को, उसके बाद ही आपको फर्स्ट कॉलम समझ में आएगा। तो जो हमारा सेकंड कॉलम था उसे हम क्या बोलते हैं? डायमेंशन कॉलम, जिसमें हम क्या लिखते हैं? डायमेंशन। जो हमारा वर्क रहेगा उसके डायमेंशन हम लिखेंगे, और जो हम डायमेंशन लिखेंगे हम उसे वर्टिकल फॉर्म में लिखेंगे। और जो डायमेंशन लिखने का सीक्वेंस होगा वो क्या होगा? लेंथ, ब्रेथ और हाइट। इस टाइप से हमें लिखना है वर्टिकल फॉर्म में। सबसे पहले हम लेंथ लिखेंगे, फिर ब्रेथ, फिर उसके बाद में हम हाइट लिखेंगे एक वर्टिकल फॉर्म में। और इन्हें कैसे लिखते हैं अभी हम उसे आगे समझेंगे। और जो हमारा फर्स्ट कॉलम था उसे हम क्या बोलते हैं? टाइमसिंग कॉलम। तो जो टाइमसिंग कॉलम होता है उसमें लिखा रहता है नंबर्स, जो इंडिकेट करता है जो हमारे डायमेंशन है उन्हें हम कितने टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। यानी अगर हमारे टाइमसिंग कॉलम में थ्री लिखा है तो हमें जितने भी डायमेंशन है उन्हें सबको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? टाइमसिंग कॉलम। और जो हमारा थर्ड कॉलम था उसे हम क्या बोलते हैं? स्क्वेयरिंग कॉलम। तो इसमें हमें क्या मिलती है? Quantities. वो क्यूबिकल कंटेंट हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, लीनियर हो सकता है या नंबर हो सकता है। उसे हमें किसमें लिखना है? स्क्वेयरिंग कॉलम में। और जो फोर्थ कॉलम होता है उसे हम बोलते हैं डिस्क्रिप्शन कॉलम, जिसमें हम क्या मेंशन करते हैं? जो हमने Quantities कैलकुलेट की उसका हम ब्रीफ डिस्क्रिप्शन मेंशन करते हैं इस कॉलम के अंदर। तो आपको समझ में आ गए चारों कॉलम्स कौन कौन से होते हैं। फर्स्ट कॉलम हमारा था टाइमसिंग कॉलम, जिसमें हम लिखते हैं नंबर, जो किसको इंडिकेट करता है? डायमेंशन को कितने टाइम मल्टीप्लाई करना है। सेकंड कॉलम था हमारा डायमेंशन कॉलम, जिसमें हम डायमेंशन लिखते हैं length, breadth, height in vertical form में। थर्ड कॉलम था हमारा स्क्वेयरिंग कॉलम, जिसमें हमें क्या मिलती है? Quantities. जो हमने डायमेंशन लिखे थे डायमेंशन कॉलम में उन सभी का मल्टीप्लाई करने के बाद जो हमें क्वांटिटी मिलती है उसे हम कहाँ लिखेंगे? स्क्वेयरिंग कॉलम में। और फोर्थ कॉलम हमारा कौन सा था? डिस्क्रिप्शन कॉलम, जिसमें हम क्या लिखेंगे? डिस्क्रिप्शन, जिसकी हमने Quantities कैलकुलेट की उसका डिस्क्रिप्शन हम उसमें लिखेंगे। तो ये आपको समझ में आ गया। अब हम देख लेते हैं इसकी जो शीट है वो कैसे बनती है। तो मैंने जैसे अभी आपको बताया इसमें मेनली फोर कॉलम्स होते हैं। तो ये चारों कॉलम्स मैंने यहाँ पे इंडिकेट किए हुए। फर्स्ट कौन सा था हमारा timesing, second dimension, third squaring और फोर्थ था हमारा डिस्क्रिप्शन। सबसे पहले हम इन तीन कॉलम्स को समझ लेते हैं, उसके बाद फिर हम सबसे फर्स्ट वाले कॉलम को समझेंगे। तो जो डायमेंशन कॉलम था उसमें हम लिखेंगे डायमेंशन, लेंथ, विड्थ और हाइट। यहाँ पे लिखा है वर्टिकल फॉर्म में, जैसा कि अभी मैंने आपको समझाया। ये आ गए। अब हम इन तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे और उसकी जो क्वांटिटी आएगी उसे हम क्या लिखेंगे? स्क्वेयरिंग कॉलम में, कॉलम नंबर थ्री। तो यहाँ पे क्वांटिटी कितनी है? ट्वेंटी फोर। अब यहाँ जो डिस्क्रिप्शन है उसमें हम इसका डिस्क्रिप्शन लिखेंगे। तो डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है? दिस इंडिकेट्स 24 क्यूबिकल कंटेंट, यानी जो हमारा 24 आया वो क्या है? क्यूबिकल कंटेंट है, क्योंकि यहाँ डायमेंशन कितने थे हमारे पास? थ्री। अब नेक्स्ट कॉलम में हम क्या लिखेंगे? फोर और थ्री, लेंथ ब्रेथ या लेंथ हाइट कुछ भी हो सकता है। अब हम इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे और उससे जो हमें वैल्यू मिलेगी उसे हम क्या लिखेंगे? स्क्वेयरिंग कॉलम में, कॉलम नंबर थ्री। तो कितना है? ट्वेल्व। अब डिस्क्रिप्शन में क्या लिखेंगे? This indicate twelve superficial content, यानी वो स्क्वायर पोर्शन या सरफेस पोर्शन या एरिया है हमारा, ये इसे इंडिकेट करेगा। ये आ गया इसके बारे में डिस्क्रिप्शन। अब नेक्स्ट कॉलम में क्या लिखा है? ओनली फोर। तो ये फोर क्या हो सकता है? लेंथ, ब्रेथ या हाइट। अब जो इसकी वैल्यू लिखेंगे हम स्क्वेयरिंग कॉलम में वो क्या लिखेंगे? फोर ही लिखेंगे, क्योंकि इसके अलावा और कोई डायमेंशन हमें यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। अब जो इसका डिस्क्रिप्शन लिखेंगे वो क्या लिखेंगे हम? दिस इंडिकेट्स लीनियर मेजरमेंट, यानी एक हमारा लीनियर मेजरमेंट को इंडिकेट कर रहा है। लीनियर मेजरमेंट यानी उसे हम किसमें मेजर करेंगे? रनिंग यूनिट में, यानी running metre, running feet, running centimetre etcetera, इस टाइप से हम उसे मेजर करेंगे। और नेक्स्ट कॉलम में क्या लिखा हुआ है? नंबर फाइव। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? स्क्वेयरिंग कॉलम में ओनली फाइव। तो ये किसे इंडिकेट कर रहा है? नंबर्स को, यानी वहाँ पे जो आइटम्स है उनके नंबर को इंडिकेट कर रहा है।
तो ये जो तीनों कॉलम्स होते हैं वो आपको समझ में आ गए। अब जो हमारा बचा हुआ था वो कौन सा था, टाइम सिंक कॉलम। तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट कॉलम है, इसलिए इसको अच्छे से समझना, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम इसी को प्रिपेयर करने में लगता है। जो जो टाइम सिंक कॉलम है उसे हम समझ लेते हैं अब। तो जो टाइम सिंक कॉलम होते हैं उसमें मैंने क्या बताया था आपको, उसमें हम नंबर लिखते हैं जो कि जो हमारे मेजरमेंट है उसमें कितनी बार मल्टीप्लाई करना है उसे शो करता है। तो जो टाइम सिंक कॉलम है उसमें हमने क्या लिखा है, नंबर, यहाँ क्या लिखा है थ्री बाय, यानी हमें जितने भी डायमेंशन है उनसे जो क्वांटिटी आएगी उसमें हमें क्या करना है, थ्री का मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे जो हमारी क्वांटिटी आई four into three into two, यहाँ पे जो इसकी क्वांटिटी आई वो कितनी बनी, ट्वेंटी फोर। अब हमें ट्वेंटी फोर में किसका मल्टीप्लाई करना है, थ्री का। अब ट्वेंटी फोर में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी कितनी है, सेवेंटी टू। यहाँ पे जो सेवेंटी टू है क्यूबिकल कंटेंट है, और ये क्यूबिकल कंटेंट हमें कैसे मिला, थ्री का मल्टीप्लाई करके इन डायमेंशंस में। तो यहाँ पे हम इसे डिस्क्रिप्शन में भी लिखेंगे, this indicate the cubical contents are to be multiply by three. अगर हमें यहाँ पे थ्री नंबर्स लिखने रहते तो उन्हें हम कैसे लिखते, टू ऑब्लिक फाइव ऑब्लिक थ्री। तो यहाँ पे आ गए हमारे पास तीनों नंबर्स। तो यहाँ पे अब हमारे पास थ्री नंबर्स है, तो अब इनका हम कैसे मल्टीप्लाई करेंगे उसे भी आप समझ लो। तो इन सभी का मल्टीप्लाई करने के बाद जो हमारे पास क्वांटिटी आएगी उसमें हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे, two into five into three, यानी two into five into three, यानी कितना हो गया, two into five ten into three कितना हो गया, थर्टी। तो हमें किसका मल्टीप्लाई करना है, थर्टी का। इससे जो हमें क्वांटिटी मिलेगी उसमें थर्टी का मल्टीप्लाई करना है। तो इससे जो क्वांटिटी आ रही थी वो कितनी आ रही थी, twenty four, twenty four into thirty, तो हमें कितनी मिली वैल्यू, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। ये आ गई हमारे पास क्वांटिटी, जैसे हमने कहा लिखा स्क्वेयरिंग कॉलम में। अब जो डिस्क्रिप्शन कॉलम है उसमें हमने क्या लिखा है, this indicate the cubical contents are to be multiplied by three into five into two is equals to thirty. तो हमने जो यहाँ पे जो क्यूबिकल कंटेंट आया उसमें हमने थर्टी का मल्टीप्लाई किया जब हमें ये क्वांटिटी मिली है। तो ये आपको समझ में आएगा टाइम्सिंग कॉलम। अब इसमें जो हमने समझा वो ओनली मल्टीप्लाई के लिए समझा। अगर हमें एडिशन करना रहता है टाइम्सिंग कॉलम में तो हम कैसे करते हैं उसे भी आप समझ लो। तो जब भी आपको दो नंबर्स के बीच में डॉट देखने मिले तो आपको समझ लेना है उसे हमें ऐड करना है, तो उसे भी हम समझ लेते हैं। तो ये आ गया हमारा डिफरेंट टाइप का कॉलम। अब इसमें आपको नंबर देखने मिलेंगे कुछ इस टाइप से टू डॉट थ्री। तो इसका जो मतलब बनेगा वो क्या बनेगा, two plus three, two plus three करके हमें क्या मिलेगा फाइव, और फाइव का हमें किसमें मल्टीप्लाई करना है, इससे जो हमें क्वांटिटी मिलेगी four into three into two से उसमें हमें मल्टीप्लाई करना है। तो four into three into two से हमें क्वांटिटी क्या मिली थी twenty four, twenty four cubical content. उसमें हमें किसका मल्टीप्लाई करना है, two plus three into five, यानी ट्वेंटी फोर इंटू फाइव, उससे हमें क्वांटिटी मिलेगी, उसको हमें कहाँ लिखना है, स्क्वायरिंग कॉलम में। तो स्क्वायरिंग कॉलम में हमने वैल्यू लिखी वो कितनी आई वन हंड्रेड ट्वेंटी। और फोर्थ कॉलम में उसका डिस्क्रिप्शन लिखेंगे तो फोर्थ कॉलम में जो उसका डिस्क्रिप्शन आएगा वो क्या आएगा, this indicate that the cubical content are to be multiplied by two plus three is equals to five. यहाँ पे जो हमारे डायमेंशन है उससे जो हमें क्वांटिटी मिलेगी उसमें हमें किसका मल्टीप्लाई करना है, फाइव का। और जो हमें फाइनल क्वांटिटी मिलेगी उसे हमें कहाँ लिखना है, स्क्वायरिंग कॉलम में, कॉलम नंबर थ्री। अब आप इसका सेकंड टाइप भी समझ लो। तो इस कॉलम में आपको क्या देखने मिल रहा है, एक ही रो में टू और थ्री है, तो उसका मीनिंग क्या था, टू इंटू थ्री। अगर यहाँ पे जो नीचे वाला डॉट पोर्शन है वो नहीं इंडिकेट होता तो आपको क्या करना है, टू इंटू थ्री करना है डायरेक्टली। लेकिन आपको यहाँ पे डॉटेड भी देखने मिल रहा है और वो डॉट किसके नीचे, थ्री के नीचे, और उसके नीचे कौन सा नंबर है, टू। तो इसका मीनिंग क्या होता है, three plus two into two. समझ में आया आपको, थ्री प्लस टू करना है पहले और उसका किसमें मल्टीप्लाई करना है, जो आगे टू है उसमें मल्टीप्लाई करना है, और बाद में किसमें मल्टीप्लाई करना है, जो हमारे डायमेंशन का मल्टीप्लाई करने के बाद जो क्वांटिटी मिलेगी उसमें मल्टीप्लाई करके हमें फाइनल क्वांटिटी मिलेगी। तो आपको समझ में आ गया। तो जो स्क्वायरिंग कॉलम में जो वैल्यू आई वो कितनी आई, टू हंड्रेड फोर्टी। उसके जो डिस्क्रिप्शन है उसे हमने कहाँ लिखा, कॉलम नंबर फोर में।
This indicate the cubical measurement are to be multiplied by three plus two, जैसे यहाँ आया थ्री डॉट टू यानी three plus two multiply by two, जो कि इसके आगे टू, तो हमें क्या मिला टेन। हमें इसमें क्या करना है, टेन का मल्टीप्लाई करना है, तो हमें मिल गई इसकी क्वांटिटी। अब इसे मैं आपको एक और टाइप से समझा दूं तो ऊपर क्या लिखा है थ्री थ्री टू और उनके नीचे डॉट लगा हुआ है, थ्री के नीचे डॉट टू और टू के नीचे डॉट वन है। तो यहाँ पे अगर ये डॉट और टू नहीं लिखा रहता तो आपको क्या करना है, only three into three into two करना है। लेकिन आपको इसके नीचे डॉट प्लस नंबर देखने मिल रहा है, तो यहाँ पे जो डॉट है उसका मीनिंग क्या होता है, प्लस करना। तो सबसे पहले हमें क्या करेंगे, टू प्लस वन यानी कितना है थ्री। फिर यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, थ्री प्लस टू कितना है फाइव और थ्री, तो हमें मल्टीप्लाई क्या करना है, three into five into three, जब जाके हमें नंबर मिलेगा। तो यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन कॉलम है उसमें मैंने मेंशन किया आपको कैसे मल्टीप्लाई करना है। ब्रैकेट में two plus one into bracket में three plus two into three, तो हमें मिल गया नंबर कितना है फोर्टी फाइव। तो इसमें हमें क्या करना है, फोर्टी फाइव का मल्टीप्लाई करना है फोर इंटू थ्री में। फोर इंटू थ्री में जो वैल्यू मिलेगी उसमें हमें फोर्टी फाइव का मल्टीप्लाई करना है। उससे जो हमें फाइनल क्वांटिटी मिलेगी उसे हमें कहाँ लिखना है, स्क्वेयरिंग कॉलम में। तो स्क्वेयरिंग कॉलम में कितनी वैल्यू है, फाइव हंड्रेड फोर्टी। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, इसका डिस्क्रिप्शन भी लिखना है। तो डिस्क्रिप्शन कैसे लिखेंगे, this indicate that the superficial measurement are to be multiplied by forty five. ये आ गया समझ में। तो यहाँ पे जो हमारी फर्स्ट स्टेप थी English Method की वो कंप्लीट हो गई, टेकिंग ऑफ डायमेंशन और मेजरमेंट शीट बनाना वो हो गई हमारी कंप्लीट। अब इसके बाद क्या करते हैं, हम ग्रुपिंग करते हैं। तो ग्रुपिंग कैसे करते हैं, जो हमारे आइडेंटिकल आइटम रहेंगे उन्हें हमें एक साथ ग्रुप करना है, जो हमारी प्रोसेस होगी ग्रुपिंग। और उसी ग्रुपिंग की प्रोसेस को हमें कहाँ लिखना है, एब्स्ट्रैक्ट शीट में, जिससे हमें मिलेगा कॉस्ट। तो after working out the quantities of various item and abstract sheet prepare in which the items are classified and group and arrange. हमें उनको अरेंज करना है लीनियर टाइप से, या ग्रुप करना भी बोल सकते हैं उनको। और उसके बाद हमें क्या करना है, एब्स्ट्रैक्ट शीट बनानी है। तो जो हमारी एब्स्ट्रैक्ट शीट होती है उसमें हम कौन सा वर्क करते हैं, जो हमारी Quantities मिली उनका यूनिट रेट मल्टीप्लाई करके हम उसका बिल बनाते हैं, उसको बिल के फॉर्म में बनाते हैं, इसलिए इस प्रोसेस को बाइलिंग भी बोलते हैं। तो जो हमारी एब्स्ट्रैक्ट शीट बनती है उसे हम बाइलिंग प्रोसेस से बनाते हैं, इससे हमें मिलता है कॉस्ट ऑफ वर्क। तो इस टाइप से हम English Method में detailed estimate प्रिपेयर करते हैं। तो आपको समझ में आ गया कि English Method में हम detailed estimate किस टाइप से प्रिपेयर करते हैं। सबसे पहले हम मेजरमेंट शीट बनाते हैं। मेजरमेंट शीट में मेनली फोर कॉलम्स होते हैं। फर्स्ट कॉलम को हम बोलते हैं टाइमसिंग, सेकंड को डायमेंशन, थर्ड को स्क्वेयरिंग, फोर्थ को डिस्क्रिप्शन। जो हमारा फर्स्ट कॉलम होता है उसमें हम क्या लिखते हैं, नंबर्स लिखते हैं, जिनका हमें मल्टीप्लाई करना रहता है डायमेंशंस में, या जो डायमेंशन है जो हमें क्वांटिटी मिलती है उसमें हमें मल्टीप्लाई करना रहता है। तो अगर उसमें आपको दो नंबर्स के बीच में डॉट देखने मिल रहा है तो उसका मतलब क्या होगा, उन्हें ऐड करना है। अगर उसमें आपको डॉट नहीं देखने मिल रहा है तो उसका मतलब क्या है, उन्हें मल्टीप्लाई करना है आपस में। और अगर आपको दोनों ही देखने मिलते हैं तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ऐड करना है, ऐड करने के बाद जो नंबर मिलेगा फिर आपको उसका मल्टीप्लाई करना है। तो ये आपको समझ में आ गया। फिर सेकंड कॉलम कौन सा था हमारा, डायमेंशन कॉलम, जिसमें हम क्या लिखते थे, डायमेंशन, उनका सीक्वेंस क्या था, लेंथ, ब्रेथ और हाइट, और उन्हें हमें किस फॉर्म में लिखना है, वर्टिकल फॉर्म में लिखना है। और फिर नेक्स्ट हमारा थर्ड कॉलम कौन सा था, स्क्वेयरिंग कॉलम, जिसमें हमें क्या मिलती थी, Quantities. अब वो क्यूबिकल कंटेंट भी हो सकता है, एरिया के फॉर्म में भी हो सकता है, या नंबर के फॉर्म में, या लीनियर मेजरमेंट भी हो सकता है। ये आपको समझ में आ गया। और फोर्थ कॉलम हमारा कौन सा था, डिस्क्रिप्शन कॉलम, जिसमें हमें क्या लिखेंगे, डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, जो हमें Quantities मिली उससे रिलेटेड हम उसमें डिस्क्रिप्शन लिखेंगे।
अब ये फर्स्ट स्टेप तो हमारी हो गई। इसके बाद क्या करते थे हम, ग्रुपिंग, जिसमें जो हमारे आइडेंटिकल आइटम्स थे उन्हें हम अरेंज करते थे एक ग्रुप के फॉर्म में और उसके बाद हम उसकी एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाते थे। और जो हम एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाते थे उसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, बाइलिंग। तो इस टाइप से हम English Method में detailed estimate प्रिपेयर करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके जो मेन Features होते हैं वो क्या क्या होते हैं उन्हें भी हम समझ लेते हैं। The quantities are found out in the sequence of measurements irrespective of items और work and sequence of execution. तो जो हमें Quantities मिलती है हमारे English Method में वो कौन से सीक्वेंस में मिलती है, हमारे मेजरमेंट के सीक्वेंस में, ना कि जो हमारा वर्क है उसके सीक्वेंस में मिलती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। Second, the grouping is separate process and it is followed along with the process of billing on the abstract form. तो जो हमारी ग्रुपिंग है इसमें एक अलग प्रोसेस है, क्योंकि वो जो हम मेजरमेंट शीट बनाते हैं उसमें जो सीक्वेंस होता है वो किसके बेसिस पे होता है, मेजरमेंट के बेसिस पे, ना कि वर्क के बेसिस पे। फिर जब हमें Quantities मिल जाती है तो उन्हें हमें अरेंज करना पड़ता है और इसी अरेंज करने वाली प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, ग्रुपिंग प्रोसेस। और इसी ग्रुपिंग प्रोसेस से हम क्या बनाते हैं, एब्स्ट्रैक्ट शीट। तो ये आपको समझ में आ गया। और थर्ड फीचर क्या होगा English Method का, the chances of omitting any measurements are reduce, यानी हमारा कोई भी मेजरमेंट छूटेगा इसके चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत कम चांसेस होते हैं कि हमसे कोई मेजरमेंट छूटेगा, क्योंकि इसमें सभी मेजरमेंट इंक्लूड हो जाते हैं लगभग। और फोर्थ फीचर क्या होगा English Method का, the method is lengthy and it requires more time. जो हमारी Method English Method वो बहुत ज़्यादा लेंथली होती जाती है, क्योंकि जो उसमें टाइम्सिंग कॉलम हम प्रिपेयर करेंगे उसमें आपको ज़्यादा अटेंशन देना है और उससे जो हमें नंबर्स मिलेंगे मल्टीप्लाई करने के लिए उस पर भी आपको अटेंशन देना है, जो हमारी Quantities आएगी उसमें किस टाइप से मल्टीप्लाई करना है। तो इसी वजह से ये प्रोसेस क्या लेंथली हो जाती है और इसमें आपको ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो आपको समझ में आ गया English Method क्या होती है, उसके Features क्या होते हैं। तो अब हमारी नेक्स्ट Method कौन सी थी, P.W.D. Method. तो P.W.D. Method को भी हम समझ लेते हैं। तो जो P.W.D. Method होती है वो हमारी कंट्री में कॉमनली यूज की जाती है। मेनली आपको हर जगह यही वाली Method देखने मिलेगी। इसी Method की हेल्प से हम detailed estimate प्रिपेयर करते हैं। तो इसे भी हम समझ लेते हैं। The P.W.D. Method is commonly adopted in our country for preparation of detail estimate. In this method taking out the quantities और prepare detail estimate on the following steps. तो जो P.W.D. Method से हम detailed estimate बनाते हैं उसकी कौन कौन सी मेन स्टेप्स होती है उसमें भी हम समझ लेते हैं। तो जो फर्स्ट स्टेप है P.W.D. Method की वो क्या बोलती है, quantity calculation is done on measurement sheet. सबसे पहले हम मेजरमेंट शीट में क्वांटिटी कैलकुलेट करेंगे। और सेकंड क्या था, billing is done on abstract form as in case of English Method. तो इसमें हम जो बाइलिंग करेंगे वो किस पे करेंगे, एब्स्ट्रैक्ट शीट में, जैसे हम English Method में कर रहे थे। तो ये दोनों स्टेप्स आपको समझ में आ गई। तो P.W.D. Method में हमें मेनली टू स्टेप्स रिक्वायर्ड है। क्वांटिटी कैलकुलेट करने के लिए हम मेजरमेंट शीट बनाएंगे और बाइलिंग करने के लिए हम एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाएंगे। लेकिन जो हमारी English Method थी उसमें हम क्या करते थे, सबसे पहले मेजरमेंट शीट बनाते थे जिससे हमें मिलती थी Quantities, और जो Quantities मिलती थी हमें डिफरेंट वर्क की, उन वर्क को अरेंज करने के लिए हम जो प्रोसेस अप्लाई करते थे उसे हम बोलते थे ग्रुपिंग, और उसके बाद क्या करते थे हम एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाते थे बाइलिंग के लिए। तो ये आपको समझ में आ गया, उसमें थ्री स्टेप्स थी और इसमें टू स्टेप्स है। अब जो P.W.D. Method होती है उसके क्या क्या Features होते हैं उन्हें भी हम समझ लेते हैं। The quantities are found out in the sequence of execution irrespective of the sequence of measurement. तो यहाँ पे जो हमें Quantities मिलेगी उनका जो सीक्वेंस बनाएंगे हम किसके बेसिस पे बनाएंगे, जो हमारे वर्क है उनके बेसिस पे बनाएंगे। जैसे हम सबसे पहले कौन सा वर्क करेंगे उसे हम लिखेंगे, फिर उसके बाद हम कौन सा वर्क करेंगे उसे हम लिखेंगे, ना कि मेजरमेंट के बेसिस पे।
लेकिन जो हम English Method में कर रहे थे हम किसके बेसिस पे कर रहे थे, मेजरमेंट के बेसिस पे, ना कि जो हमारा वर्क है उसके बेसिस पे, इसलिए हमें उसमें ग्रुपिंग प्रोसेस रिक्वायर्ड थी। तो अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो हमारे वर्क है उसके बेसिस पे कर रहे हैं कि पहले कौन सा वर्क होगा। तो इसकी वजह से क्या होता है, इसमें हमारी जो एक स्टेप है वो एलिमिनेट हो जाएगी, वो कौन सी, ग्रुपिंग वाली। तो इसका जो सेकंड फीचर है वो भी यही बात बोलता है, the grouping process is eliminated in the sense that the measurements are directly group on the quantity sheet. क्योंकि इसमें हम जो मेजरमेंट शीट बनाएंगे उसमें जो हमें क्वांटिटी मिलेगी उसका जो सीक्वेंस होगा वो किसके बेसिस पे होगा, जो हम वर्क कर रहे हैं उसके बेसिस पे, ना कि मेजरमेंट के बेसिस पे। अब इसका जो थर्ड फीचर है वो क्या है, there are the chance of missing some measurement. इसमें क्या बोलता है, हमारे पास कुछ मेजरमेंट छूटने के चांस है, लेकिन अगर आप अटेंशन देके करोगे तो इसके चांसेस बहुत कम होते हैं कि आप कोई मेजरमेंट मिस कर दो, इसके चांसेस वहाँ पे बहुत कम होते हैं, उसे हम अगर अच्छे से और हाई अटेंशन देके प्रिपेयर करें तो। और फोर्थ फीचर क्या होगा इस मेथड का, the method is easy and it requires less time. Means जो हमारी P.W.D. Method है वो ईजी है as compare to English Method के, और इसमें हमें कम टाइम रिक्वायर्ड होगा as compare to English Method के। तो ये आपको समझ में आ गया P.W.D. Method क्या होती है, उसके मेन Features क्या होते हैं, P.W.D. Method से हम जब एस्टिमेट बनाते हैं उसकी मेनली कौन सी स्टेप्स होती है, ये आपको समझ में आ गया। तो इसमें जो हम मेजरमेंट शीट बनाते हैं और एब्स्ट्रैक्ट शीट बनाते हैं वो कैसे प्रिपेयर करते हैं, मेजरमेंट शीट क्या होती है, एब्स्ट्रैक्ट शीट क्या होती है, उसे हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो आपको एक और टर्म देखने मिली थी वीडियो के स्टार्ट में, taking out quantities, जो मैंने आपको बताया था कि अगर आपसे कोई पूछता है कि taking out quantities के लिए कौन-कौन सी मेथड हम यूज करते हैं, तो उसके लिए भी आपको आंसर क्या देना है, English Method और P.W.D. Method. तो जो taking out quantities होती है उसे भी हम समझ लेते हैं। The procedure by which quantities of the various items in a particular structure are worked out is known as a taking out quantities. तो जैसा कि मैंने आपको समझाया था, कोई भी स्ट्रक्चर का जो पर्टिकुलर वर्क होगा उस पर्टिकुलर वर्क करने में हम जितने भी आइटम्स रिक्वायर्ड होंगे उन सभी आइटम्स की क्वांटिटी कैलकुलेट करने को ही हम क्या बोलते हैं, taking out quantities. और जो हमें क्वांटिटी मिलती है वो किसके बेसिस पे मिलती है, जो हमारे पास स्ट्रक्चर है उसके ड्राइंग के बेसिस पे हमें क्वांटिटीज मेजर करनी पड़ती है। अब जो हम क्वांटिटीज वर्कआउट करते हैं ड्राइंग पढ़ के, उसके लिए कौन कौन सी मेथड होती है, long wall short wall method और सेंटर लाइन मेथड। तो ये दोनों मेथड क्या होती है मैं आपको पहले ही एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अगर आप इसे चाहते हैं कि हम इसे दोबारा समझे तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना, तो हम इनके वीडियोस भी दोबारा बनाएंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे मेजरमेंट शीट क्या होती है, उसे कैसे बनाते हैं, एब्स्ट्रैक्ट शीट क्या होती है, उसे भी हम कैसे बनाते हैं, उसे हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में समझेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आई होप आपको वीडियो समझ में आया। तो अगर वीडियो आपको समझ में आया और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, और साथ ही आप मुझे कमेंट करके भी बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। और साथ ही आप इसके अलावा मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इन दोनों मेथड में से कौन सी मेथड अच्छी लगी, English Method या P.W.D. Method, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखना। Thank you so much.